हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी दोस्त प्रीति आपके साथ। आज हम बनाएंगे फ्रूट चाट मसाला और फ्रूट चाट। आइए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है जीरा, पीपली, इसे हम लेंडी पीपल भी कहते हैं, kala namak, इलायची, अनारदाना, काली मिर्च पाउडर और सौंठ पाउडर। अब मैंने गैस पर एक पैन रखा है, इसमें हम पहले जीरे को भून लेंगे। ग्राम्स में देखेंगे तो 20 ग्राम जीरा है। हम इसे टेबल स्पून से नाप लेते हैं क्योंकि मसालों को नापने के लिए सभी के यहाँ पर सुविधा नहीं होती है। हम इसे चम्मच के हिसाब से देखेंगे तो 4 टेबल स्पून हमने जीरा लिया है। जीरे को हम धीमी आंच पर हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। गर्मियों के मौसम में तली हुई चीज़ों से हम परहेज करते हैं। इस तरीके से हम फ्रूट चाट बनाकर भी खा सकते हैं। बच्चों को भी ये मसाला डालकर आप खिलाएंगे तो जो बच्चे फ्रूट पसंद नहीं करते हैं वो भी फ्रूट मांग मांग कर खाएंगे। इसमें हम जो भी सामग्री डाल रहे हैं सभी हमारी पाचन क्रिया में सहायक होती है। देखिए जीरे का हल्का सा कलर चेंज हो गया है, इसमें से खुशबू भी आने लगी है। गैस को बंद कर देंगे हम और जीरे को ठंडा होने देंगे। अब मैंने यहाँ पर एक ग्राइंडिंग जार लिया है, इसमें हम डालेंगे हमारा भुना हुआ जीरा जो कि ठंडा हो गया अच्छे से। 3 टेबल स्पून kala namak, 2 टेबल स्पून सौंठ पाउडर, ग्राम्स में देखेंगे तो 10 ग्राम सौंठ पाउडर है। 2 टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर, ग्राम्स में देखेंगे तो 10 ग्राम है। आप यहाँ पर साबुत काली मिर्च भी ले सकते हैं। पीपरे ये भी 10 ग्राम है। ऐसे आप देखेंगे तो 10 से 15 है ये। छोटी इलायची नग है, 15 नग है। इसे हम छिलके निकाल कर डाल देते हैं। 1 टेबल स्पून सादा नमक। इतनी चीज़ों को पहले हम एक बार अच्छे से घुमा लेते हैं मिक्सर में। सारी चीज़ों को हमने पहले एक बार अच्छे से पीस लिया है। अब हम इसमें डालेंगे अनारदाना। मार्केट में अनारदाने का पाउडर भी मिल जाता है, वो भी आप डाल सकते हैं चाहे तो। ग्राम्स में देखेंगे तो 25 ग्राम है और चम्मच से देखेंगे तो 3 से 4 टेबल स्पून अनारदाना है। अब हम वापस से सभी चीज़ों को अच्छे से महीन पीस लेंगे। देखिए हमने सभी चीज़ों को मिलाकर अच्छे से पीस लिया है। हमारा फ्रूट चाट मसाला बनकर तैयार है। आप इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लीजिए, लंबे समय तक आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप फ्रूट चाट में ही इस मसाले को यूज़ करेंगे, आप रायते में या फिर ककड़ी टमाटर का सलाद जैसा भी आप कोई, कोई सा भी आप सलाद में भी इसे डालकर खाएंगे तो उसका स्वाद दुगना हो जाएगा। या फिर आप ऐसे ही कोई सा भी फ्रूट्स खा रहे हैं, जाम, एप्पल, तो उसमें वैसे डालकर खा सकते हैं। अब हम इसके बनाएंगे फ्रूट चाट। मैंने यहाँ पर फ्रूट्स में लिए है कीवी, पपीता, चीकू, केला, अंगूर और सेवफल। आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई से भी फ्रूट्स ले सकते हैं। क्वांटिटी भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा इसमें कर सकते हैं। अब हम सारे फ्रूट्स को एक बाउल में डालेंगे।
अब हम इसमें डालेंगे हमारा फ्रूट चाट मसाला जो हमने अभी बनाकर तैयार किया है अपने स्वाद के हिसाब से। साथ ही इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नींबू का रस। सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी फ्रूट चाट बनकर तैयार है। तो इस तरीके से आप भी फ्रूट चाट मसाला और फ्रूट चाट बनाइए। वीडियो पसंद आए तो शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.